नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे फिर से एक बार। तो कल हम आपको एक वीडियो लाया था मेरा यूट्यूब चैनल पे जो SMPS बारे में, जो कि था 500 वाट का हमारा। आ, हम इसका वाटेज चेक कर लिए थे। अभी मैं इसके लिए एक एंपलीफायर बनाया हूँ, वो जो कि है 200 वाट का। वहाँ पे फाइव टू डबल ज़ीरो और वन नाइन फोर थ्री का दो पेयर लगा के मैं एक एंपलीफायर बनाया हूँ। ये इसका ड्राइवर बोर्ड है जो कि 1500 वाट तक ड्राइव कर सकता है किसी भी, मतलब 10 पेयर 20 ट्रांजिस्टर को ड्राइव कर सकता है। तो मैंने टेस्टिंग के लिए और आपके लिए बहुत लोगों का डिमांड था तो मैं इसका एक वीडियो बना रहा हूँ। इसका कनेक्शन, वायरिंग वगैरह और इसका साउंड टेस्टिंग आगे से करेंगे। तो इसके लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चले देखते हैं कैसे बनाया हूँ। पहले हम फाइव टू डबल ज़ीरो और वन नाइन फोर थ्री का दो पेयर ट्रांजिस्टर लिए है, आप देख सकते हैं पूरा। और इसको हम कनेक्शन कर दिए इस बोर्ड पे। वहाँ पे चार point thirty three ohms five watt का चार रेजिस्टेंस लगा हुआ है, जो इसका गया है पीछे वाला आप देख सकते हैं। मैं उल्टा करके आपको दिखा रहा हूँ तो आप भी बना सकेंगे। उसका जो फाइव वाट का जो रेजिस्टेंस था वो इसका लगा हुआ है एमीटर पे, यहाँ पे आके लगा है। और चारों ट्रांजिस्टर का एमीटर जो एनपीएन और पीएनपी ट्रांजिस्टर का एमीटर को मैं यहाँ पे लगा दिया हूँ। और ये वाला इसका स्पीकर आउटपुट हो गया, देख सकते हैं ये स्पीकर आउटपुट का प्लस निकल गया। और यहाँ पे देखिए वो 4.3 ओम्स का जो रेजिस्टेंस है यहाँ पे भी चार में लगा दिया हूँ, जो इसका बेस को जाएगा, इसमें बेस वोल्टेज है। और यहाँ पे जो इसका कलेक्टर है, यहाँ पर हम प्लस वोल्टेज एनपीएन ट्रांजिस्टर पे और नेगेटिव वोल्टेज पीएनपी ट्रांजिस्टर पे दे दिए है। ये वाला हमारा एनपीएन, ये वाला हमारा पीएनपी, ठीक है। और आपको कुछ नहीं करना है, छोटा सा सर्किट है, आप खुद घर पे बना पाएंगे ड्राइवर वगैरह लेके। और मैं आपको ड्राइवर को एक बार समझा देता हूँ। ये वाला जो पॉइंट दिख रहा है ये इसका इनपुट ऑडियो है, जो कि हमने यहाँ पे जो ब्लूटूथ लगा हुआ है आप देख सकते हैं, आप ब्लूटूथ से कनेक्शन इसको दे दिया है। अभी उसका जो स्पीकर वाला तार है, मैं यहाँ पे एक वोल्ट मीटर रखा हूँ आपको वोल्टेज मेजर करने के लिए। और दोनों, एक स्पीकर का आया था ट्रांजिस्टर का जो, और ये इसका ग्राउंड है जो डायरेक्ट डीसी वोल्टेज से आएगा, यहाँ से, यहाँ से ग्राउंड। तो ये फोर्टी फाइव जीरो फोर्टी फाइव का SMPS है। तो यहाँ से मैंने प्लस फोर्टी फाइव, यहाँ से नेगेटिव फोर्टी फाइव, यहाँ से ग्राउंड लिया हूँ कनेक्शन। तो बचा रहा है आपका ड्राइवर बोर्ड। तो ड्राइवर बोर्ड का कनेक्शन आप देख लिए, देख लेते हैं। ये वाला जो फास्ट पिन है इसका ये फर्स्ट पिन है, ये पॉजिटिव सप्लाई है, सॉरी ये नेगेटिव सप्लाई है जो कि 1943 से कनेक्टेड है। और ये वाला इसका जो N P, P N P transistor है, ये इसका बेस पे गया है। और फिर आ गया ये तीन नंबर का पिन छोड़ दीजिए, ये वाला जो देख रहे हैं वायर चार नंबर का, वो फीडबैक के लिए है, जो कि स्पीकर आउटपुट जो पॉजिटिव है यहाँ पे पॉजिटिव से आया हुआ है। और ये पाँच नंबर का पिन जो है कि ग्राउंड है, जो कि यहाँ से ग्राउंड से कनेक्टेड है SMPS का। ऐसे ही एन पी एन ट्रांजिस्टर का देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नंबर, छः नंबर जो पिन है यहाँ से एन पी एन ट्रांजिस्टर का बेस को गया है फाइव टू डबल जीरो का। देखने के लिए आसान होगा, देखिए five two double zero base पे गया है। और ये वाला जो पिन है लास्ट आठ नंबर वाला पिन यहाँ पे SMPS का पॉजिटिव सप्लाई से जुड़ा हुआ है। तो उसके बाद हम इसको अभी ऑन करते हैं और इसका साउंड चेक करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे बजता है। यहाँ पे एक छोटा सा थर्टी वाट का एक स्पीकर लगा दिया हूँ, ये तो दो सौ वाट का स्पीकर इसमें लोड दे सकते हैं हम। मैं आपको टेस्टिंग करने के लिए छोटा सा एक स्पीकर लगा के चेक करके आपको दिखा रहा हूँ कितना वोल्टेज आ रहा है, कैसे आ रहा है। अभी हम इसको ऑन करते हैं। मैं इसको अभी पावर ऑन कर दिया है। अभी वो स्टैंडिंग करंट वो ले रहा है अभी बारह वाट और zero point point one zero ampere का लोड ले रहा है। दो सौ छब्बीस इनपुट वोल्टेज है। हम एक गाना प्ले कर दिए हैं, उसका जो आउटपुट का कनेक्शन है गाना का, यहाँ से सीधा लेके यहाँ से कनेक्टेड कर दिया इसका इनपुट पे, ऑडियो इनपुट पे। तो अभी हमें थोड़ा सा इसका साउंड खोलते हैं और चेक करते हैं कैसे साउंड आ रहा है। पर यूट्यूब के इशू के कारण हम थोड़ा पूरा गाना आपको नहीं सुना पाएंगे, आप हेडफोन लगा लीजिए। मैं आपको इसका वॉल्यूम ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए गाना प्ले हो गया और वोल्टेज भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे वाटेज देखिए, वो अभी बारह वाट के पास पास अभी लोड ले रहा है, तेरह वाट। वॉल्यूम जितना ही बढ़ाएंगे हम उसका गाना भी चेंज कर सकते हैं यहाँ पे।
देखिए दोस्तों, वो अच्छी तरह से बज रहा है, कोई हीट सिंक का इशू भी नहीं है। और देखिए दोस्तों, अच्छी तरह से गाना प्ले हो रहा है, आप सुन पा रहे होगे। एक अच्छा सा डिज़ाइन है वो। ये जो ड्राइवर बोर्ड है सबसे बेस्ट ड्राइवर बोर्ड है, इसका बैक साइड देख सकते हैं आप। और आपको कुछ भी कनेक्शन में कुछ भी कभी भी ड्राइवर बोर्ड के रिगार्डिंग कुछ भी आपको कनेक्शन में दिक्कत होगी, आप मुझे कांटेक्ट कर सकें या कमेंट्स में लिख सकते हैं। किसी भी ड्राइवर बोर्ड के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हैं कमेंट पे, ठीक है। Thank you.